Sphere mass small and capital M are situated in the air and gravitational force between the F. The space around the masses is now filled with a liquid specific gravity 3. The gravitational force will now VB. ठीक है? तो ये जो gravitational force होता है ये पूरे ब्रह्मांड में चेंज बिल्कुल नहीं होता है, ये कांस्टेंट होता है। मेरी बात समझे कि नहीं? दो पॉइंट मास के बीच में लगने वाला जो फोर्स होता है F equal to G M one M two upon R, ये किसी मीडियम पे डिपेंड्स नहीं करता है। जैसे आप इलेक्ट्रिक फील्ड में आप देखेंगे <clears throat> इस तरीके से, तो कूलॉम्ब्स लॉ में आप पढ़े होंगे F equal to one upon four pi epsilon naught K Q one Q two divided by R square. तो ये क्या क्या है? Dielectric constant of a medium. इसको बढ़ाओगे तो ये फोर्स की वैल्यू कम होगी, मेरी बात समझे कि नहीं? लेकिन यहाँ पर मैं बता रहा हूँ F इक्वल टू क्या होता है, G M one M two divided by R square होता है। जी तो यूनिवर्सल कांस्टेंट है, मास तो उसका चेंज होगा नहीं, आर भी नहीं चेंज होगा। तो ये भैया gravitational force जो है वो मीडियम पे डिपेंड्स नहीं करता है, मेरी बात समझे कि नहीं? तो इसका सीधे सीधे इसमें फोर्स में कोई चेंज नहीं होगा, यानी बी।